क्योंकि अभी COVID गया नहीं है और पैंडेमिक जो है वो तो मौका ढूंड रहा है वाइरस एक मौका ढूंड रहा है कि हम कैसे आगे फैले तो सोच रहे थे कि करोना खत्म हो गया वैक्सीन आ गई केसे कम हो गए क्या हुआ सर यह फिर से कैसे बढ़ रहा है तो आपके बात सही है कि केसे एकदम कम हो गए थे लेकिन COVID गया नहीं था वाइरस हमारे बीच में ही था और कई लोगों ने यह सोचना शुरू कर दिया कि करोना खत्म हो गया है अब हमें मास लगाने के जरूद नहीं है फिजिकल डिस्टंसिंग के जरूद नहीं है हाथ धोन लगी तो अगर उन ऐसी सिती में किसी एक व्यक्ति को भी COVID हो तो वो बहुत सारे लोगों को एकदम इंफेक्शन फिला सकता है और एकदम जो है केसे बढ़ सकते हैं और यह हमने कई राज्यों में देखा भी कि केसे बढ़ गए हैं हमें यह समझना चाहिए कि वैक्सीन हमार वैक्सीनेशन नंबर जो हैं ज्यादा नहीं होते तब तो COVID-appropriate behavior बहुत ज़रूरी है और जो testing, tracking, isolation की पहले हमारी policy थी छे मिने पहले वो अभी भी बहुत ज़रूरी है लेकिन क्योंकि केसे कम हुए लोगों ने सुचा कि अब सब को गया और यही 100 साल पहले जब Spanish चुल हु हो गया और एकदम स्पाइक हुआ और एकदम cases बड़े और उससे आर्टेक्स भी बड़ी थी डॉक्टर गुलेरिया क्या यह सीधे सीधे हमारी घलती है क्योंकि सरगार तो अपना काम करती है देखिए महराश में बड़े तो वहां पर lockdown लगा दिया मद्यप्रदेश में रा से बात कर रहे हैं वह अभी भी बहुत जरूरी है क्योंकि अभी हम इस रडाई से बाहर नहीं आए हैं लेकिन अब लोगों की attitude थुदा बदल गया है अगर आप किसी को कहें कि मास लगाई है मास लगाना ज़रूरी है तो वह कहते हैं कि यह तो मेरा अपनी personal हग है मैं नहीं लगांगा लेकिन उनको यह समझना चाहिए कि मास आपके लिए भी नहीं सारे समाज के लिए बहुत जरूरी है क्योंकि हो सकते हैं कि आप को कोविड हो और आपको पता भी नहीं है और आप औरों को infection पहला सकते हो इसलिए मास लगाना सारों के लिए जरूरी है अगर हम चा सकते हैं सर जैसे ही कुरोना बढ़ता है तो स्टेट गवर्मेंट जो है वो अपने अपने हिसाब से लॉकडाउन करना शुरू कर देती हैं जो दोबारा हम देख रहे हैं होना शुरू हो गया महाराश्ट केरल और मद्रदेश में हम देख रहे हैं ऐसे में क्या ये जादा जम सकते हैं सब्सक्राइब करनी है एक तो जो जो प्राइवर्टी लिस्ट में लोग आते हैं उनको आगे आके जितने जल्दी हो अपने आपको वैक्सिनेट करने करना चाहिए और इसमें सरकार भी पूरी मदद कर रही है दूसरी चीज है कि हमें किसी को भी अगर कोवेड होत संपर्क में आया है वो अपने आपको कॉरंटाइन करें या टेस्ट कराएं इससे यह पता चले कि आगे किसको बमारी फैली है और उसको कैसे रोक सकते हैं उन एलियास में हम कंटेन्मेंट जोन बनाएं कि जो आपे भी ज्यादा केसे आ रहे हो आगे ना पहलें और कोड़ जो है मास लगाना दोगस की दूरी हाथ दोना वह बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि इस समय जब हमारे पास वैक्सीन है और हमें कुछ टाइम के लिए ही वेट करना है जब ज्यादा लोगों को वैक्सीन लग जाएगी तो उनकी इम्म्यूनिटी बढ़ जाएगी तो केस सर क्या आप सजेस्ट करते हैं या रिकम्बंड करते हैं कि लॉक्डाउन में जो हमारी जंदगी थी कुछ दिन के लिए हम उसी पर लौट जाएं बिल्कुल मैं ही कहूंगा कि जैसे हम पहले रह रहे थे कि हम भार नहीं जा रहे थे नॉन एसेंशल ट्रैवल नहीं कर रहे थे और अगर कोई ऐसी बात होती तब ही हम भार जाते थे नहीं तो घर में ही रहते थे बज़र्ग लोग का जाद धिहान रखते कि उनको एक्स्प के लिए तो इसलिए हमें अपनी रिस्पॉंसिबिल्टी अभी और ज्यादा समझनी चाहिए